नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज कुछ आपको नया प्रॉपर्टी देखने के लिए मिलेगा जिसका बजट ज़्यादातर आप फ्लैट मेरे वीडियो देखे रहेंगे, बंगलोज देखे रहेंगे, लेकिन आज का जो है ये है आपका farmhouse जो कि है 36 गुंठे में ये farmhouse है। और जिस प्राइस में आपको यहाँ पर मिल रहा है शायद दूसरे जगह पर आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि मुंबई से इतने नज़दीक ये जो प्रॉपर्टी है 36 गुंठा ये प्लॉट है दोस्तों, 36 गुंठे का प्लॉट है और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल रहा है। और टाइटल पूरा क्लियर है दोस्तों और सात बारह वगैरह है, स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन वगैरह करके ये वाला प्रॉपर्टी आप लोग बाय कर सकते हो। एक एक करके मैं आपको स्टार्ट करूंगा पूरा कहाँ तक हमारा बाउंड्री है। एक स्विमिंग पूल भी है जो कि बहुत ही यूनिक तरीके से बना हुआ है, उसे भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले ये आपका गेट रहेगा, ये आप देख लीजिए गेट है। और गेट से अगर आप इस तरफ देखोगे तो ये हमारा एक कंपाउंड वाल है और बैक साइड का भी मैं आपको कंपाउंड वाल दिखाऊंगा। प्लस आपको इस वाले farmhouse पे क्या-क्या चीज़ें देखने के लिए मिलता है वो सारी चीज़ आप लोग देख लीजिए। इसे आप बिजनेस टाइप पे भी कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आप इसे बाय करके फिर आप अगर बिजनेस करना चाहते हो तो वो भी पॉसिबल है। फिलहाल यही कर रहा है, ये जो इसका ऑनर है वो यही कर रहा है, ब्रदर्स बोल के ये farmhouse का नाम है। अभी क्या करते हैं वो लोग, कोई भी वीकेंड के लिए आते हैं, वीकेंड वीकडे में आते हैं, इंजॉय करने के लिए आते हैं मुंबई साइड से, तो वो इसे रेंट पर भी देते हैं। अगर आपको रेंट पे चाहिए तो उसका मैं एक अलग से ब्लॉग बना के डाल दूंगा और उसका पर्सनल नंबर मैं आपको दे दूंगा। फिलहाल आज के तारीख में बात हो रहा है सेल के लिए। तो ये है आपका प्रॉपर्टी, ये है बिग साइज़ का आपका ये प्रॉपर्टी रहेगा। प्लस इसका जो Area है 36 गुंठे का ये प्लॉट है और इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें आपको मिल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी झाड़ यहाँ पर आपको लगा कर दिए गए, काफ़ी मेंटेन भी करके रखा गया है। जैसे कि आप देख सकते हो मैंगो का यहाँ पर काफ़ी सारे आपको पेड़ देखने के लिए मिलेगा। बैक साइड में भी जाएंगे, बैक साइड में जाने से पहले सबसे पहले घर को देख लेते हैं। घर को देखने के बाद हम आगे बढ़ेंगे और कितना आपका Area रहेगा वो भी एक आपको आइडिया लग जाएगा। तो ये है आपका एंट्री, यहाँ पर आपको ग्रिल वगैरह लगा कर दिए गए हैं और ये आपका पैसेज का Area हो गया जहाँ पर आप सुबह शाम बैठ के इंजॉय कर सकते हो। और कुछ इस तरीके का यहाँ पर फॉल सीलिंग वगैरह बनाकर रखा गया है जो कि देखने के लिए काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। इस तरफ का Area देख लेते हैं, इस तरफ भी एक आपको मिल जाता है आपका बेडरूम जो कि है बहुत ही बड़ा साइज़ का आपको मिल जाता है यहाँ पर आपका बेडरूम। अगर इसकी मैं साइज़ की बात करूँ तो साइज़ इसका अप्रॉक्स आपका बेडरूम का साइज़ कम से कम ये 14 फीट का आसपास लंबाई में, ऐसे में आपको 12 फीट के आसपास मिलेगा। तो 12 बाई 14 का आसपास ये हो गया आपका बेडरूम का Area. तो ये है आपका सीलिंग, यहाँ पर भी आपको फॉल सीलिंग वगैरह कलर वगैरह करके रख दिया है। तो अगर आप आएंगे वीकेंड के लिए तो आपको यहाँ पर बहुत ही इंजॉय फील करने के लिए मौका मिलेगा, क्योंकि आसपास में काफ़ी घर कम है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है आपका एक और आपका बेडरूम, जैसे कि आप देख सकते हो ये भी आपका काफ़ी बिग साइज़ का आपको मिल जाता है यहाँ पर बेडरूम। यहाँ पर भी आपको मिल जाता है फॉल सीलिंग, देख लीजिए शानदार सा फॉल सीलिंग, सेंटर में आपका फैन रहेगा। इस तरफ है आपका किचन, ये है दोस्तों।
ये है इसका किचन। हालांकि अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी जस्ट उनका कहना ऐसे है कि अगर ये सेल के लिए हम लोग देते हैं, अगर सेल के लिए जाते हैं तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर करेंगे ऐसे कि वीकेंड वीकडे के लिए इसे तैयार कर देंगे। तो इसी सिलसिले में इसका काम चल रहा है। ये आपका किचन का प्लेटफॉर्म हो गया, शानदार सा आपको मिल जाता है किचन का प्लेटफॉर्म। और इस तरफ है आपका पीछे साइड का बालकनी, देख लीजिए ये है आपका बालकनी। जहाँ से मैंने एंट्री किया था फर्स्ट नंबर वाला बेडरूम वो इस तरफ है। और बैक साइड का आप देख लीजिए, यहाँ पर भी आपको ग्रिल वगैरह लगाकर दिए गए हैं। एक और मैं आपको लिविंग का Area दिखाता हूँ, बहुत ही शानदार तरीके से आपको यहाँ पर बनाकर दिए गए हैं। अगर आपको इसे बाय करना है तो बाय के लिए पॉसिबल है, तो इसके लिए मैं आप सभी के लिए वीडियो बना रहा हूँ। ये है आपका लिविंग का Area, जैसे कि आप देख सकते हो बिग साइज़ का आपको मिल जाएगा यहाँ पर लिविंग का Area. डाइनिंग के लिए इस वाले साइड में स्पेस आपको मिल जाता है। डाइनिंग टेबल यहाँ पर बनाने वाला है। बेड, एक बेड अगर ज़्यादा लोग आते हैं तो यहाँ पर एक बेड भी रख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर एक बेड, ब्रांड न्यू बेड लाकर रख दिया है, देख लीजिए। और सीलिंग यहाँ पर भी आपको फॉल सीलिंग बनाकर दिए गया है। इस तरफ है आपका वेंटिलेशन के लिए विंडो और इस तरफ एक आपको बाथरूम मिल जाता है। ये रहा दोस्तों, ये है आपका बाथरूम का Area. अभी मैं आपको लेके चलता हूँ, गीज़र वगैरह भी दिया है, वेस्टर्न आपको यहाँ पर मिल जाता है। और अभी मैं आपको लेके चलता हूँ बैक साइड में, और बैक साइड से आपको दिखाऊंगा क्या क्या चीज़ें आपको यहाँ पर और भी मिल रहा है, कौन कौन सा यहाँ पर आपको पेड़ लगाकर दिए गए। ऐसे प्रॉपर्टी आपको बार बार नहीं मिलेगा। आप मुंबई साइड में, नवी मुंबई साइड में आप अगर ऐसी वाले प्रॉपर्टी देखते हो तो कम से कम चार करोड़ पाँच करोड़ का आसपास तक जा सकते हैं, उससे ज़्यादा भी जा सकते हैं, क्योंकि छत्तीस गुंठा ये प्लॉट है दोस्तों। और सात बारह है, टाइटल क्लियर है, स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन करके आप लोग ले सकते हो। ये कंपाउंड वाल है पूरा इसका। पास में एक पनवेल का जो डॉक्टर है उसका भी यहाँ पर एक बंगलो है जो कि बहुत ही बड़ा है। फिलहाल यहाँ से तो नहीं दिख रहा है, उसका तो अठारह एकड़ में है, उनका अठारह एकड़ में है। और ये है आपका छत्तीस गुंठा। नीचे आपका स्विमिंग पूल है जो कि बहुत ही यूनिक लगा मुझे, वो कैसे वो मैं आपको आगे जाके दिखाता हूँ। ये पूरा Area आपका रहेगा, ये छोटे मोटे प्लॉट नहीं है, घूमते घूमते आपको काफ़ी सारे वक्त लग जाएगा। फिलहाल तो मैं शूट करके आपको दिखा रहा हूँ बहुत जल्दी जल्दी, लेकिन अगर आप चक्कर लगाओगे ना छत्तीस घंटा तो आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा। पंद्रह से बीस मिनट का आसपास तक आपको कंपाउंड वाल कंपाउंड वाल टच करके अगर आप जाते हो तो इतना टाइम आपको लग जाएगा। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर स्विमिंग पूल दिखाना चाहूँगा जो कि बहुत ही यूनिक है। और इस स्विमिंग पूल का भी फ़िलहाल पूरा काम कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन जस्ट स्टार्ट किया है इस वाले स्विमिंग पूल को काम करना। जैसे कि आप देख सकते हो साइड का जो टाइल्स है ये पूरा आपको लगा कर दे दिया गया है। इसे मैं आपको ऊपर चढ़ के दिखाता हूँ। ये कुछ अलग टाइप का आपका स्विमिंग पूल बनेगा। यहाँ पर नीचे आपका टाइल्स लग जाएगा। और अगर आप इस पानी की बात करेंगे तो ऊपर डैम है, ऊपर की तरफ डैम है जो कि काफ़ी ऊपर है और काफ़ी दूर है और यहाँ पर बारह महीना पानी आते रहते हैं। ये कंपाउंड वाले देखिए, कंपाउंड वाल का ऊपर से ये स्विमिंग पूल का लाइन लेके गया है और ये जो नाला आप देख पा रहे हो ये पूरा क्लीन वाटर है। और क्या करते हैं, अगर आपको स्विमिंग पूल यहाँ पर बनाना है तो आपको क्या करना है, स्विमिंग पूल का ये जो है ना, ये वाला लीवर को नीचे कर देना है तो पानी ब्लॉक हो जाएगा, पानी यहाँ पर ब्लॉक हो जाएगा और ये स्विमिंग पूल आपका भरना स्टार्ट हो जाएगा। फिर जैसे ही भर जाता है वैसे आप वहाँ का जो इस वाले तरफ से जहाँ से पानी आ रहा है, इसके अंदर एंट्री हो रहा है, उसे आपको पैक कर देना है, तो ये आपका स्विमिंग पूल रेडी हो जाएगा। फिर आप नहा लो, फिर आपको लगता है कि हाँ बाबा इसमें पानी स्टॉप करके नहीं रखना है तो आप फिर से इसे ओपन कर दो, ऊपर की तरफ कर दो, पानी निकल के चला जाएगा। काफ़ी नीट एंड क्लीन, ऐसे नहीं है कि ये गटर का पानी आ रहा है, ये पूरा डैम का पानी आ रहा है, ये रिवर का पानी आ रहा है। तो रिवर का पानी को आप यहाँ पर स्टोर करके, यानी कि आपको सिंपल से क्या करना है, उसे गेट को लॉक कर देना है, तो पानी यहाँ पर आपका जमा हो जाएगा और आप स्विमिंग वगैरह कर लिए, आपका हो गया कंप्लीट, तो फिर उसे ओपन कर दीजिए, पानी ऑटोमेटिकली बाहर निकल जाएगा। बहुत ही यूनिक कंसेप्ट लगा ये वाला मुझे, मैंने आज तक तो ऐसे नहीं देखा, अगर आपने देखा है तो कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताओ। काफ़ी यूनिक वाला फ्यूचर लगा मुझे इस वाले farmhouse पे दोस्तों। तो ये आपने देख लिया कुछ इस तरीके का आपका रिवर, छोटा सा रिवर कह लो, नाला तो नहीं कहेंगे हम लोग क्योंकि नाला नहीं है, नाला में गंदगी पानी आता है, लेकिन यहाँ पर आपको मिल जाता है साफ़ सुथरा पानी, वो भी डैम का। पास में एक और छोटे छोटे farmhouse है और जैसे कि मैंने आपको बताया ऊपर की तरफ एक जो पनवेल का मेन डॉक्टर है उसका अठारह एकड़ का प्लॉट है और उसको लग के ही ये वाला आपका प्लॉट है। और क्या क्या चीज़ें आपको मिलते हैं, एक बावड़ी भी है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि एक आपको आइडिया लग जाए। बोरिंग कनेक्शन यहाँ पर अवेलेबल है, पीने का पानी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। बोरिंग आपको एक्वा लगाना पड़ेगा, अगर आप बोरिंग का पानी पीना चाहते हो तो एक्वा में यूज़ करके आप उसे पी सकते हो, फिल्टर वगैरह करके। हालांकि बोरिंग का पानी भी इतना ख़राब नहीं है। और यहाँ पर पानी है तो यहाँ पर आपको मिल जाता है एक आपका जूना पुराना बावड़ी, ये रहा कुछ इस तरीके का। ओहो, इसमें कछुआ भी है, एक कछुआ भी है इसके अंदर, फिश भी है इसके अंदर, एक कछुआ भी मुझे देखने के लिए मिला यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका मशीन वगैरह आपको इस वाले रूम पे मिल जाता है। और आम का पेड़ काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पर, नारियल का भी पेड़ आपको मिल जाता है। और इस तरफ आम है, फिर इस तरफ आपको अमरूद का पेड़ देखने के लिए मिलता है जो कि काफ़ी सारे लगा कर रखा है। आम तो काफ़ी सारे आया है इस वाले बगीचे में, मैंने देखा फ्रंट पे जहाँ पर गेट है वहाँ पर भी मैंने देखा। ये जितना आपका नेट है, अगर आप देखोगे इस तरफ ग्रीन वाला मैट, यहाँ पर भी आपको कंपाउंड वॉल आपको करके दिया गया। जो भी आपका जितना भी आपका प्लॉट रहेगा उसमें बाकायदा यहाँ पर पिलर वगैरह रखा है, जैसे कि आप देख सकते हो। ये पूरा आपका ये यहाँ तक ऐसे करके जाके एंड तक होता है, इस तरफ आपका कंपाउंड वॉल रहेगा।
तो इसका प्राइस वो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहले ऑनर भी यहाँ पर हमारा आ चुका है और इनका कहना ऐसे है कि अगर ये सेल के लिए जाता है तो फिर ठीक है, अगर कोई सेल के लिए नहीं जाते तो इसे हम यूज़ करेंगे, जो भी वीकेंड वीकडे में यहाँ पर इंजॉय करने के लिए आएगा उनके लिए हम लोग यूज़ करना चाहेंगे। तो इस हिसाब से यहाँ पर काम चल रहा है। अगर आपको बाय करना है, अगर आपको पसंद है, आपका बजट है, तो फिर आप यहाँ पर मोस्ट वेलकम दिए गए नंबर पे आप लोग कॉल करके विजिट के लिए प्लानिंग ज़रूर कर लेना। अब मैं आपको लोकेशन बता देता हूँ। ये प्रॉपर्टी आपका नेरल है, नेरल रेलवे स्टेशन से अप्रोक्स ये चार किलोमीटर के आसपास रहेगा, चार से पाँच किलोमीटर के आसपास में ये वाला आपको farmhouse देखने के लिए मिलेगा। अब प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। प्राइस आपको चला जाएगा इसका एक करोड़ तीस लाख विथ रजिस्ट्रेशन में आपको मिल जाएगा। एक करोड़ तीस लाख विथ रजिस्ट्रेशन में मिल जाएगा, विच इज़ नेगोशिएबल रहेगा। जब भी आप विजिट के लिए आएंगे, आपका यहाँ का जो ऑनर है वो यहाँ पर अटेंड करेंगे आपको, प्लस जो भी नेगोशिएबल हो जाएगा वो हो जाएगा। बाकी एक करोड़ तीस लाख इसका डिमांड है। बाकी जगह में अगर आप नवी मुंबई से का साइड में ऐसे वाले प्रॉपर्टी देखोगे तो चार करोड़ पाँच करोड़ का आसपास जाएगा। लेकिन ये सही मौका है, अगर आपको बड़ा सा farmhouse चाहिए, आपका बजट है, तो आप यहाँ पर पूरा मेंटेन वाला farmhouse को आप परचेज़ कर सकते हो, जिसमें आपको ऑलरेडी आम का पेड़, चीकू का पेड़, यहाँ पर आपको अमरूद का पेड़ अच्छा सा आपको मेंटेन करके रखा गया है, तो आप ये वाला प्रॉपर्टी पे विजिट कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप सभी लोग को पसंद आएगा। प्रॉपर्टी कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के जरूर बताना। Thanks for watching. मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।